बाट के बाद मैं हर्बल्टी बनाऊंगी तो हर्बल्टी के लिए अपने ही बागीचा से उच पत्ते तोड़ूंगी देखिए ये हर सिंगार का पौधा है ये फूल से लदा हुआ है इसका पत्ता इसका फूल सब औस धिये गुन से भरा हुआ है देखे कितना फूल इसमें आया है और देख लिजे कितना फूल आया है औस धिये गुन से भरा हुआ है हर सिंगार का फौधा ये जमीन में हम लगा दिये हैं देखिए इसका फूल कितना शारा गिरा हुआ है इसका हम 5 पत्ता तोड़ लिये हैं, कोमल वाले, थोड़े से हम तुलसी पत्ता भी हम तोड़ेंगे, देखे, स्याम तुलसी है, अब देखे, गिलोय का भी पत्ता, कोमल वाले हम तोड़ेंगे, गिलोय का बहुत पुराना ये लत्तड़ है बहुत पुराना लत्तड़ है मेरे गया इसका टहनी इतना मोटा मोटा हो गया है तीन पत्ते तो मेरे हाथ में हो गया है और एक हम अमरूत का पत्ता तोड़ेंगे जो बहुत कोमल वाला है सारे अपने वगीचे में है, चार पत्ता हो गया, अब इसमें लॉंग इलाइची एस सब डाल करके काड़ा बनाएंगे, देखिए पत्ते सारे औस धिये गुन से भरे हुए हैं, तुलसी पत्ता के बारे में तो हर कोई जानता है, अमरूत के पत्ता डालिए, और ये हर सिंगा का पत्ता है, जो बहुत ही छारिये है, पेट में गैस नहीं बनने देता है, और जॉइंट पेन भी इस से ठीक होता है, तो चलिए इसका काड़ा बना करके हम दिखाएंगे, देखिए आज का ब्रेकफास्ट में, अंकुरित मूंग, बैगन आलू का सबजी, पराठा, दही, खीर, और डिजर्ट, मीठ्या, ये ब्रेकफास्ट का थाली कैसा लगा, लाइक करें, सस्क्राइब करें, सेर करें, धन्यवाद, गुड का, खजुर गुड का खीर है, बोछवीचास्ट का सबवाद क्या स मक्का सिक्टाइब का थास्टाइब का धन्यवाद का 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 लोगा हन्यवाद हादाद का थे acting ही का थेत्र, प्रेकितया का भी